नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम babloo वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज जो देखने वाले हैं वो अपना हो जाता है environment का पार्ट नंबर टेन, है ना भाई। पार्ट नंबर कौन सा रहने वाला है environment का, वो हो जाएगा environment का पार्ट नंबर जो रहने वाला है वो हो जाएगा अपना दसवां, ठीक है। पार्ट नंबर कौन सा है, दसवां पार्ट नंबर हो जाता है। इससे पहले मैंने आपको नौ पार्ट प्रोवाइड करा रखे हैं, नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट बना रखी है, वहां जाके देख सकते हो चैनल के अंदर, या फिर आप कहां जाइएगा, या फिर हमारी साइट पर आपको जा सकते हो, साइट पर भी आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा बिल्कुल इजीली। तो बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चनों की ओर। यूनिट नंबर कौन सा है, ये यूनिट जो हो जाती है भाई, यूनिट कौन सी है, यूनिट नंबर हो जाती है यहां पर सेकंड। और सेकंड को आज मैं क्या करने वाला हूं भाई, क्लोज करने वाला हूं, ठीक है। सेकंड जो हमारी हो जाती है यूनिट, उसको यहां पर हम क्लोज करने वाले हैं, फिर हम थर्ड यूनिट की ओर बढ़ेंगे कल, ठीक है। तो फ्रेंड्स बढ़ते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन जो स्टार्ट होगा तीन सौ एक से होगा, थ्री हंड्रेड वन से होगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो रहने वाला है वो आपको देखना है कौन सा राइट होगा। और जिस किसी को पीडीएफ नोट्स चाहिए, पीडीएफ नोट्स चाहिए तो कहां से डाउनलोड करेंगे, W W W paper hacker dot in जो हमारी साइट है वहां से ही आपको क्या करना है, नोट्स डाउनलोड करना है, ठीक है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चनों की ओर। देखा है वह कोयला जो, वह कोयला जो खादान करने के लिए, जो खादान करने के लिए क्या है, मुश्किल है, वह कौन सा कोयला हो जाता है, ये आपको बताना है। पहला रखा है एंथ्रेसाइट, पीट, फिर बिटुमिनस, या फिर अपना हो जाता है लिग्नाइट। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा, वह कोयला जो खादान करने के लिए क्या है भाई, मुश्किल है, मुश्किल, तो वह कौन सा बिल्कुल राइट होगा, तो वह हो जाएगा पीट कोयला। कौन सा होगा भाई, पीट कोयला हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर भाई बी रहने वाला है। लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाकर ठोंक दो। नेक्स्ट बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना है, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है अपना, कुद्रेमुख प्रसिद्ध है। जो कुद्रेमुख है वह क्यों प्रसिद्ध है आपको बताना है। कोयले के लिए, लोहा अयस्क के लिए, एल्यूमिनियम के लिए, या फिर बॉक्साइट के लिए। तो कुद्रेमुख प्रसिद्ध है, किस लिए प्रसिद्ध है, फटाफट बता देना है आपके लिए। तो जो कुद्रेमुख है वो है कहां पर, यह भी आपको देख लेना है, है ना। जो कुद्रेमुख है वो है कहां पर, बता दो फटाफट कमेंट में, है ना। बिल्कुल, सॉरी, कुद्रेमुख प्रसिद्ध है, अच्छा इसके बारे में नहीं है नॉलेज, है ना। ये आपको कहां बताना है, ये कमेंट बॉक्स में बताना है कुद्रेमुख कहां पर है। और बात करते हैं किस लिए प्रसिद्ध है, तो इसका जो राइट आंसर रहने वाला है लोह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए भाई, लोह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। वेरी वेरी इंपोर्टेंट है, क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भारत का गुलाबी शहर कौन सा है भाई। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, और लाइक को क्या करना है भाई, लाइक दबाकर ठोकना है सभी के लिए। बात करते हैं भारत का गुलाबी शहर है, गुलाबी, वाह, है ना? तो बात करते हैं लखनऊ है, आगरा है, जयपुर है या फिर भोपाल है। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? भारत का गुलाबी शहर कौन सा है? तो वह हो जाएगा अपना जयपुर। कौन सा होगा भाई? जयपुर। तो जयपुर राजधानी किसकी? राजा की जय। किसकी? राजा की जय मतलब राजस्थान की हो जाएगी भाई। राजस्थान की राजधानी कौन? जयपुर। और गुलाबी शहर भी किसे कहते हैं भाई? जयपुर को ही कहते हैं ना। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर रहने वाला है भाई सी। बहुत ही अच्छा खेल गए सभी लोग, है ना? बहुत ही अच्छा खेल गए भाई सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन को भाई देखना है बहुत ही अच्छी प्रकार से, है ना? क्वेश्चन को कैसे देखना है भाई? क्वेश्चन को देखना है बहुत ही अच्छी प्रकार से देखा है, जो उच्च ताप सहन कर सके उसे क्या कहते हैं? देखो ध्यान से, जो उच्च ताप सहन कर सके उसे क्या कहते हैं? पहले दे रखा है अपना प्रभु प्रभुतापी, दीर्घतापी या फिर अनुतापी या इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर भी क्या होगा? राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है? फटाफट आंसर दीजिएगा। बिल्कुल, तो बात करते हैं जो उच्च ताप सहन कर सके उसे क्या कहते हैं भाई? दीर्घतापी कहते हैं। क्या कहते हैं? दीर्घतापी कहते हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर भाई बी रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शुद्ध ईंधन कहलाता है? बिल्कुल शुद्ध ईंधन कौन कहलाता है आपको बताना है। सीएनजी, विद्युत, डीजल या फिर पेट्रोल, बस इनमें से ही बताना है आपको। तो बात करते हैं सीएनजी बिल्कुल नहीं, क्या डीजल है या कोयला है, सॉरी पेट्रोल है, ये तीनों के तीनों क्या है भाई? शुद्ध ईंधन नहीं है, ये तो प्रदूषण दबाकर फेंकते हैं। तो बात करते हैं शुद्ध ईंधन में से कौन हो जाएगा, तो वो हो जाएगा विद्युत। राइट आंसर भी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और जो लोग खेल गए हैं ऑप्शन नंबर बी की ओर, तो like share like share subscribe क्या करो, दबा कर करो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है जैव विविधता के स्तर हैं, जैव विविधता के स्तर हैं कौन कौन से हैं यहां पर आपको देखना है। अनुवांशिक विविधता, प्रजाति विविधता, समुदाय और पारिस्थितिक तंत्र विविधता या फिर उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? जैव विविधता के स्तर हैं कौन कौन से हो जाते हैं, तो वह हो जाते हैं समुदाय और पारिस्थितिक तंत्र की विविधता। Right answer option number C हो जाएगा। भाई बहुत ही अच्छा खेल गए। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पशुओं में क्या नहीं पाया जाता है? जो पशु हैं उनमें क्या नहीं पाया जाता है, ये आपको देखना है। मस्तिष्क या मूलभूत प्रवृत्तियां, सामाजिक संबंध या फिर स्मरण शक्ति, क्या उनमें स्मरण शक्ति नहीं होती है? अरे होती है भाई, होती है। अगर स्मरण शक्ति नहीं होती तो अपने मालिक को नहीं पहचानते, है ना? तो बिल्कुल सही है, मालिक को पहचानते हैं भाई पशु, है ना? तो यहाँ पर स्मरण शक्ति होती है, मूलभूत प्रवृत्तियाँ भी उनमें देखने को मिलती हैं और मस्तिष्क तो होता ही है, मगर सामाजिक संबंध जो होता है वो देखने को नहीं मिलता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, एक तालाब है, एक तालाब क्या है? बायोम है, प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र है, कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र है, या फिर पादपों और जंतुओं का एक समुदाय है। क्या जंतु देखने को मिलते हैं? पादप, बिल्कुल जंतु देखने को मिलते हैं, जीव जंतु, है ना, जीव देखने को मिलेंगे, जंतु कैसे हो जाएँगे? तो देखा है तुम्हारा एक तालाब है, कैसा है? कृत्रिम नहीं होगा, बनाया नहीं जाता है, बायोम भी नहीं होगा, ये हो जाएगा प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र होता है भाई। Right answer option number B हो जाएगा। बहुत ही अच्छा खेल गए, लाइक शेयर सब्सक्राइब दबा कर करो सभी लोग, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, जीवों के आपसी मिलान का प्रकार होता है। जो जीवों का आपसी मिलान होता है वह किस प्रकार होता है आपको बताना है। खाग जाल के द्वारा, खाग श्रृंखला के द्वारा, या फिर खाग शंकु के द्वारा, खाग परत के द्वारा। राइट आंसर भाई क्या रहने वाला है? बिल्कुल आपसी मिलान किससे होता है? खाग जाल से होगा क्या? बिल्कुल नहीं, खाग श्रृंखला से होगा। किससे होगा भाई? खाग श्रृंखला से रहने वाला है आपसी मिलाव, क्योंकि ये पौधों को कौन खाते हैं भाई? पौधों को प्रथम भोक्ता, द्वितीय भोक्ता, तृतीय भोक्ता, अपघटन करता, आपसी मिलाव हो गया भाई। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी गर्म धारा है? तो गर्म धारा बताओ भाई इनमें से कौन सी है? पहले दे रखी है हमारा हमबोल्ट धारा, गल्फ स्ट्रीम धारा, वेनेजुएला धारा, या फिर पीरू धारा। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? गर्म धारा बतानी है, ठंडी नहीं। बात करते हैं हिम्बोल्ट धारा कैसी है भाई, कैसी है? शुष्क ठंडी भी हो सकती है, कंफर्म हमें तो भाई है नहीं, आप बताइए। बिल्कुल, तो बात करते हैं गर्म धारा की ओर बढ़ेंगे। याद कैसे करें? गा से गर्म और गा से गल्फ। तो गल्फ स्ट्रीम धारा जो है वो कैसी होती है भाई? गर्म धारा होती है। Right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से किस समुद्र में अधिक लवणता है? तो अधिक लवणता किसमें है ये आपको यहाँ पर बताना है। देखो हमने लाल सागर बताया था, मगर यहाँ पर लाल सागर नहीं होगा, ध्यान से देखना है। निम्नलिखित में से किस समुद्र में अधिक लवणता होती है? तो वह होती है मृत सागर में। किसमें? मृत सागर में अधिक लवणता होती है। Right answer option number A हो जाए। अगर मृत सागर नहीं होता तो तो हम जाते भाई लाल सागर की ओर। तो हम कहां जाते? तो हम लाल सागर की ओर जाते, मगर यहां पर मृत सागर दे रखा है, तो right answer option number A रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नव्यकरणीय संसाधन का उदाहरण है। यहां पर नव्यकरणीय नहीं होना चाहिए, नवीनकरणीय होना चाहिए। कैसा? नवीनकरणीय होना चाहिए भाई। नवीनकरणीय संसाधन का उदाहरण है कौन सा है? वायु, जीवाश्म ईंधन, खनिज या फिर मृदा उर्वरक। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? फटाफट भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाकर करिएगा सभी लोग। बिल्कुल राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो बात करते हैं नवीनकरणीय किसे कहते हैं भाई? नवीनकरणीय कहते हैं जिसे हम कम समय में उत्पन्न कर सकें, है ना, उत्पन्न किया जा सके, वह होता है नवीनकरणीय संसाधन। वायु क्या उत्पन्न की जा सकती है? आप कहोगे बिल्कुल नहीं। खनिज जो होते हैं उत्पन्न किए जा सकते हैं? बिल्कुल नहीं, वो सीमित हैं। उसी प्रकार से जीवाश्म ईंधन हैं, इनको भी हम नवीनकरणीय नहीं कह सकते। मृदा जो उर्वरक होते हैं उनको हम नवीनीकरणीय कह सकते हैं, क्योंकि इन्हें हम कम समय में तैयार कर सकते हैं। Right answer option number D यहां पर बिल्कुल राइट रहने वाला है भाई। अगर आप शुरू से वीडियो देखते होगे तो बिल्कुल इस क्वेश्चन का आंसर अब तक आपने लगा दिया होगा, और जिसने भाई लगा रखा है लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाकर ठोको। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत में सबसे अधिक वन है। भारत में सबसे अधिक वन आपको बताना है कौन सा है? मानसूनी, टुड्रा, सदाबहार या फिर ज्वारीय। राइट आंसर क्या होगा? भारत में सबसे अधिक वन है कहां पर है, कैसे वन है भाई? वैसे बात करते हैं क्षेत्रफल के अनुसार तो मध्य प्रदेश में, एमपी में बिल्कुल सबसे ज्यादा वन है, है ना। और बात करते हैं क्षेत्रफल घनत्व के अनुसार, अगर हम बात करें क्षेत्रफल के अनुसार, घनत्व के अनुसार, तो वो सबसे ज्यादा कहां पर हैं? तो वो अपने हो जाते हैं अरुणाचल प्रदेश में, एपी, अरुणाचल प्रदेश, है ना। घनत्व के अनुसार पूछता है तब, अगर क्षेत्रफल के अनुसार पूछता है तो मध्य प्रदेश, और घनत्व के अनुसार पूछेगा तो हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, ठीक है भाई। और यहां देखा है भारत में सबसे अधिक वन है, मानसूनी, टुड्रा, सदाबहार या फिर ज्वारीय। राइट आंसर भी क्या रहने वाला है? भारत एक कैसा है? मानसूनी देश है। तो यहां पर भारत में वन भी कैसे होंगे? मानसूनी वन ही पाए जाते हैं सबसे ज्यादा। तो right answer option number A रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रमुख अनवीनीकरणीय ऊर्जा संसाधन है। अभी हमने क्या देखा था? नवीनीकरणीय। अब देखेंगे अनवीनीकरणीय ऊर्जा संसाधन कौन सा है, बताओ फटाफट भाई। सूर्य ऊर्जा, जल ऊर्जा, जीवाश्म ईंधन या फिर काष्ठ। तो अनवीनीकरणीय ऊर्जा कौन सी है ये आपको यहां पर बताना है।
अनवीनीकरणीय है ना, बताओ ऊर्जा कौन सी है? सूर्य ऊर्जा, जल ऊर्जा, जीवाश्म ईंधन या फिर अपना हो जाता है काष्ठ। तो यहां पर बात करते हैं नवीनीकरणीय ऊर्जा, जल ऊर्जा, सूर्य ऊर्जा, जीवाश्म ईंधन। अच्छा ये हो भी सकते हैं, ठीक है, नवीन अनवीनीकरणीय, मगर यहां पर सबसे अलग की बात करते हैं इनमें से, तो वो कौन सा है भाई? ये सब की सब कैसे हैं? अनवीनीकरणीय ही दे रखे हैं। होना चाहिए अनवीनीकरणीय ऊर्जा संसाधन नहीं है। क्वेश्चन में कुछ गलती देखने को हमें मिल रही है भाई। तो यहां पर जो राइट आंसर अब होगा वो होगा काष्ठ, ठीक है, right answer option number D रहने वाला है। जीवाश्म ईंधन, काष्ठ। रुको, क्वेश्चन में कुछ तो गड़बड़ मुझे लग रहा है ना। सूर्य ऊर्जा, जल ऊर्जा है ना, और जीवाश्म ईंधन, हाँ ये तीनों की तीनों सेम लग रहे हैं मुझे, और जो बिल्कुल अलग है वो काष्ठ ही लग रहा है। तो राइट आंसर डी होगा भाई, राइट आंसर भाई डी ही रहने वाला है, ठीक है। अनवीनीकरण ऊर्जा संसाधन कौन सा नहीं है, तो वो हो जाएगा अपना काष्ठ। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट रखा है खनिज होते हैं, खनिज कैसे होते हैं? नवीनीकरण संसाधन, अनवीनीकरण संसाधन, अच्छे संसाधन, अच्छे संसाधन या फिर संतुलित संसाधन। राइट आंसर क्या होगा? खनिज कैसे हैं जिन्हें हम क्या दोबारा तैयार कर सकते हैं? नहीं, खनिज सीमित हैं, तो ये कैसे होंगे? अनवीनीकरणीय संसाधन रहने वाले हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर भाई बी रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, राजस्थान की प्रसिद्ध नहर का नाम क्या है? जो राजस्थान की नहर है प्रसिद्ध, उसका नाम आपको यहां पर बताना है कौन सी हो जाती है भाई, है ना, बिल्कुल। और बात करते हैं ये नहर है कहां? राजस्थान में। कौन सी नहर है? पेरियार नहर है, मैथुर नहर, इंदिरा गांधी नहर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो नहर हो जाती है वह हो जाती है इंदिरा गांधी नहर। इसकी जो खुदाई कराई थी सबसे पहले वो कब करा गई थी? 1927 में, है ना। कब भाई? 1927 में। किसके द्वारा? महाराजा गंगा के द्वारा। किसके? महाराजा गंगा के द्वारा। ध्यान रखना भाई, महाराजा गंगा के द्वारा। कब? उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ सत्ताईस में, सॉरी उन्नीस सौ सत्ताईस में, ठीक है भाई। अब ये निकलती कहां से है इंदिरा गांधी नहर, आई कहां से भाई? तो ये आ जाती है हरी के बैराज से। किससे भाई? इंदिरा गांधी नहर पूछ सकता है कि उसका उद्गम कहां से है, तो वह हो जाता है हरी के बैराज से। कहां से भाई? हरी के बैराज से यहां पर आपको देखने को मिलती है। और जो सतलज और ब्यास जो नदी आती है, कौन सी? सतलज।
सतलज और ब्यास जो नदी आती है, दोनों का संगम होता है और ये दोनों की दोनों कहाँ पर जाके गिरती हैं? हर जो होता है हरी के बैराज है, उसमें जाके जल इकट्ठा होता है और यहाँ से एक नदी निकलती है, वो कहाँ पर? राजस्थान में, जिसे क्या कहते हैं? इंदिरा गांधी नहर कहते हैं भाई। इजीली देख लिया ना। है कहाँ पर भाई? राजस्थान में। और सतलज ब्यास कहाँ मिलती है? पंजाब में, है ना? बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं फिर next question. Like share subscribe दबाकर कीजिएगा सभी लोग फटाफट, ठीक है? ओके भाई, मज़ा आता है। आगे बढ़ते हैं, कौन सी नदी लखनऊ में है? तो भाई कौन सी नदी लखनऊ में है? फटाफट शेयर करो, फटाफट शेयर करो, फटाफट फटाफट क्या करना है भाई? सब्सक्राइब करना है ना। तो कौन सी नदी जो है वो लखनऊ में हो जाती है भाई आपको बताना है। गंगा है, यमुना है, गोमती है या फिर रावी है? तो लखनऊ में कौन सी है ये आपको बताना है। तो लखनऊ में कौन सी भाई? लखनऊ में गोमती है। Right answer option number C हो जाएगा, ठीक है ना? बिल्कुल। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा, कपास अच्छी उगती है। जो कपास है वो अच्छी उगती है कौन सी मिट्टी में आपको बताना है? जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी या फिर रेतीली मिट्टी। राइट आंसर क्या होगा? कपास जो है वो अच्छी कहां उगती है भाई? वो उगती है काली मिट्टी में। कौन सी मिट्टी में भाई? काली मिट्टी में, जिसे रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर भाई बी रहने वाला है अपना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जीवधारियों एवं उनके वातावरण के बीच अभिक्रिया के अध्ययन को क्या कहते हैं आपको बताना है। जीव और उसके वातावरण के बीच अभिक्रिया के अध्ययन को क्या कहते हैं ये आपको यहां पर बताना है। पारितंत्र, पादप भूगोल, पारिस्थितिक विज्ञान या फिर मनोविज्ञान। राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? तो उसे कहते क्या हैं? उसे कहते हैं पारिस्थितिकी विज्ञान। राइट आंसर ऑप्शन नंबर भाई सी रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखा है पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत क्या है? पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक पहला स्रोत कौन सा है भैया? हरे पौधे, पेड़, या फिर उल्टा कर दिया कोई बात नहीं, सूर्य का प्रकाश या फिर पशु या फिर जल। राइट आंसर क्या होगा? पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत कौन सा है? तो वह हो जाता है सूर्य का प्रकाश। Right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, मानव और उसके पर्यावरण के अंतर संबंधों की व्याख्या कहलाती है। क्या कहलाती है आपको बताना है। मानव पारिस्थितिकी, मानव प्रजनन, पारिस्थितिकी या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर भी क्या हो जाएगा?
तो मानव और उसके पर्यावरण के अंतर संबंधों की व्याख्या कहलाती है। क्या कहलाती है? मानव पारिस्थितिकी कहलाती है। Right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। देखा है समुद्री तट की वनस्पतियाँ कहलाती हैं। जो समुद्री तट पर जो वनस्पतियाँ होती हैं उन्हें क्या कहते हैं, आपसे पूछ रखा है। हेलोफाइटिक वनस्पतियाँ, समोद्भिद वनस्पतियाँ, मरुद्भिद वनस्पतियाँ, जलोद्भिद वनस्पतियाँ। तो राइट आंसर भाई क्या रहने वाला है? बिल्कुल कौन सा राइट होगा भाई? तो देखा है समुद्री तट पर वनस्पतियाँ कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? उन्हें कहते हैं हेलोफाइटिक वनस्पतियाँ। क्या कहते हैं भाई? हेलोफाइटिक वनस्पतियाँ कहते हैं। याद कैसे करें? ये हमारा हो गया समुद्र, ठीक है भाई, ये हमारा हो गया समुद्र। अब उसके यहाँ पर वनस्पतियाँ हैं, तट पर क्या हैं भाई? वनस्पतियाँ लगी रखी हैं। अब इसकी लहरें आएँगी, सुनामी आएँगी, है ना? समुद्र में से क्या आएँगी भाई? लहरें, सुनामी आएँगी। और ये क्या करेंगी भाई? ये क्या करेंगी वनस्पतियाँ? अपने जीवन को बचाने के लिए इस मानसूनी हवाओं से क्या करेंगी? फाइट करेंगी भाई। क्या करेंगी? फाइट। हमें देखने को मिला फाइट। क्या फाइट? और फाइट कहां मिल रहा है भाई? फाइट यहां पर ही मिल रहा है, हेलो फाइट में, बाकी कहीं देखने को नहीं मिलेगा। याद रहेगा कि समुद्र के तट की जो वनस्पतियाँ हैं उन्हें क्या कहते हैं? हेलोफाइटिक वनस्पतियाँ कहते हैं। याद हो गया ना? बिल्कुल। तो दबाकर लाइक शेयर सब्सक्राइब ठोक दो फिर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। एक पारिस्थितिक तंत्र में अजैविक घटक है। जैविक नहीं पूछ रखा है, अजैविक। जैविक घटक उसे कहते हैं जिसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन हो, मगर अजैविक घटक इसे कहते हैं इसमें तीनों ना हो। जैसे ऊर्जा प्रवाह, पदार्थों का चक्रीकरण, उपभोक्ता, या फिर ऊर्जा प्रवाह तथा पदार्थों का चक्रीकरण। तो आपसे पूछ रखा है अजैविक घटक कौन सा है, तो फटाफट भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है, है ना? तो आंसर भी देना है साथ में। तो कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल राइट। तो बात करते हैं एक पारिस्थितिक तंत्र में अजैविक घटक है, तो ऊर्जा का प्रवाह जैविक है, पदार्थों का चक्रीकरण ये भी है, और हमारा उपभोक्ता भी हो जाता है। तो अजैविक घटक कौन सा हो जाता है? तो वो हो जाता है ऊर्जा का प्रभाव, पदार्थों का चक्रीकरण, है ना। ये दोनों के दोनों क्या हैं? अजैविक घटक हैं। ध्यान से देख लो। ऊर्जा के प्रभाव में कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन होता है? बिल्कुल नहीं। पदार्थों का चक्रीकरण क्या बसा बसा कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन होता है? बिल्कुल नहीं। तो यहाँ पर ऊर्जा का प्रभाव और पदार्थों का चक्रीकरण दोनों होने वाला है, गलत मत कर देना, ठीक है। तो यहाँ पर जो उपभोक्ता है वो क्या है? इसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन सब होते हैं भाई। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखा है हिंदू धर्म में कदम वृक्ष का नाम किस भगवान से जुड़ा है? जो कदम वृक्ष होता है उसका नाम किस भगवान से जुड़ा है, आपको बताना है। पहला देखा है ब्रह्मा, लक्ष्मी, कृष्ण या फिर विष्णु। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा?
तो जो कदम वृक्ष है वो नाम से जुड़ा हुआ है, वो नाम से जुड़ा हुआ है अपने कृष्ण से, है ना, मुरलीधर, बिल्कुल। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है पारिस्थितिक तंत्र में घास के टिड्डे को किस स्तर पर रखा गया है? जो घास के टिड्डे होते हैं उन्हें किस स्तर पर रखा गया है आपको बताना है। प्राथमिक प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता, तृतीय उपभोक्ता या फिर अपघटनकर्ता। राइट आंसर भाई क्या रहने वाला है? तो घास किसमें आ जाएगी? घास आ गई भाई उत्पादक में। अब इसे कौन खाएगा भाई? टिड्डा खाएगा। कौन खाएगा? टिड्डा, है ना। तो ये कौन से में आ जाएगा? प्राथमिक उपभोक्ता में आ जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा भाई ए, है ना। बिल्कुल इजीली था। Like share like share subscribe दबाकर ठोक दो फिर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन ऊर्जा का भावी एवं सर्वव्यापी भंडार होगा? ऊर्जा का, ध्यान से देखो, ऊर्जा का भावी और सर्वव्यापी भंडार होगा। कौन सा होगा? सागरीय जल, नदीय जल, या फिर सौर्य शक्ति या वायु शक्ति। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? देखो भाई बिल्कुल इजी दे रखा है। निम्न में से कौन ऊर्जा का भावी एवं सर्वव्यापी भंडार होगा? तो वो कौन हो जाएगा? सौर्य शक्ति हो जाएगी भाई, है ना, सूर्य की शक्ति हो जाएगी। Right answer option number C रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। भारत में मैनग्रोव वनस्पति पाई जाती हैं, कहां पाई जाती हैं भाई? सुंदरबन डेल्टा में। कहां पर? सुंदरबन डेल्टा में, है ना भाई। कहां पर पाई जाएंगी? सुंदरबन डेल्टा में पाई जाएंगी। और सुंदरबन डेल्टा है कहां पर? ये हो जाता है भाई पश्चिम बंगाल, मतलब वेस्ट बंगाल में, है ना। और यहीं पर बात करते हैं भारत में मैनग्रोव वनस्पतियां पाई जाती हैं, तो वे कहां पाई जाती हैं ये आपको देखना है, है ना, बिल्कुल। और बात करते हैं सुंदरबन डेल्टा का निर्माण हुआ कैसे, है ना, हुआ कैसे? गंगा आई इधर से, ब्रह्मपुत्र नदी आई इधर से, है ना भाई, गंगा आई इधर से, भारत में क्या कहलाई भाई? भारत में गंगा कहलाई। भारत में क्या कहलाई? गंगा। उसके बाद यहां पर क्या आ गया भाई? यहां पर क्या आ गया? ये हमारा आ गया क्या? बांग्लादेश, है ना, ये आ गया बांग्लादेश। बांग्लादेश में इसे क्या कहने लगे? पद्मा कहने लगे। क्या कहने लगे भाई? पद्मा कहने लगे। गंगा का नाम बांग्लादेश में क्या पड़ गया? पद्मा पड़ गया। इसके बाद इधर आई चीन से सांगपो। कौन सी? सांगपो, है ना। चीन से कौन सी आई? सांगपो। जैसे ही उसने भारत में प्रवेश किया, है ना, जैसे ही उसने भारत में प्रवेश किया, भारत में प्रवेश करते ही क्या कहलाई भाई? कहलाई ब्रह्मपुत्र। क्या कहलाई भाई? ब्रह्मपुत्र कहलाई। और ब्रह्मपुत्र भारत से निकलकर जैसे ही असम से होती हुई कहां पहुंची? ये पहुंची भाई बांग्लादेश में। तब इसका नाम क्या पड़ गया? ब्रह्मपुत्र का नाम पड़ गया भाई जमुना। क्या पड़ गया? जमुना कहने लगे।
है ना भाई? बिल्कुल। बांग्लादेश में गंगा को पद्मा और ब्रह्मपुत्र को क्या कहने लगे? जमुना कहने लगे। अब दोनों का हो गया पद्मा और जमुना का क्या हो गया? मिलन हो गया। जब मिलन हो गया, मिलन के बाद गंगा और सॉरी पद्मा और जमुना क्या कहे जाने लगी? इनको कहने लगे मेघना। क्या कहने लगे भाई? मेघना कहने लगे। और ये मेघना कहाँ गिर गई? बंगाल की खाड़ी में, है ना? कहाँ गिर गई भाई? बंगाल की खाड़ी में जाके गिर गई। और यहाँ पर निर्माण किसका होता है? इसके द्वारा बहाव के लाई जो मिट्टी होती है, उसके द्वारा निर्माण हुआ सुंदरबन डेल्टा का। किसका निर्माण हुआ भाई? सुंदरबन डेल्टा का निर्माण हुआ। और यहीं पर क्या पाए जाते हैं? मैनग्रोव वनस्पतियाँ यहीं पाई जाती हैं, वन यहीं पाए जाते हैं, मैनग्रोव वन। ठीक है, अच्छी प्रकार से देख लिया ना, याद हो गया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब क्या करना है, दबाकर ठोकना है, ठीक है ना। तो बिल्कुल, तो यहाँ दे रखा है कि भारत में मैनग्रोव वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, कहाँ पर भाई? पश्चिम बंगाल में, वेस्ट बंगाल में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अपना। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वनों पर आधारित उद्योग कौन सा है? वनों पर आधारित उद्योग कौन सा है आपको बताना है। कागज, चीनी, सूती वस्त्र या फिर मोटर वाहन। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? तो वनों पर जो आधारित उद्योग हो जाता है वो हो जाता है अपना कागज। Right answer option number B A रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, खनिज ईंधन का उदाहरण नहीं है। पूछ रखा है कौन सा खनिज ईंधन का उदाहरण नहीं है, तो भाई आपको बताना है। पहला दे रखा है कोयला, प्राकृतिक गैस, यूरेनियम तथा प्लेटिनियम। तो यहाँ पर बताना है कौन सा बिल्कुल राइट हो जाएगा कि खनिज ईंधन का उदाहरण नहीं है। तो भाई कौन सा राइट होगा भाई? बिल्कुल, तो बात करते हैं कोयला खनिज ईंधन में आता है, यूरेनियम खनिज ईंधन में आता है, प्राकृतिक गैस भी किसमें आएगी? खनिज ईंधन में आएगी, मगर प्लेटिनम जो है वो इसके अंतर्गत नहीं आने वाला है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ये ईंधन नहीं है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां रखा है निम्न में से लोहा और इस्पात उद्योग की स्थापना में, स्थापना के लिए एक आदर्श संयोजन है। अगर आप लोहा इस्पात उद्योग को प्रोत्साहन करोगे, खोलोगे, तो आपको क्या किस चीज पर फोकस करना है यह देखना है। क्या क्या चाहिए आपको इसकी स्थापना के लिए? कोयला विद्युत मार्केट, कोयला आयरन अयस्क पानी, बिजली पानी आयरन अयस्क, या फिर अपना हो जाता है कोयला पानी कपास। राइट आंसर क्या होगा? इतना तो कंफर्म है, कोयला तो चाहिए चाहिए, है ना, कोयला तो चाहिए ही चाहिए। तो कोयला यहाँ पर भी है, कोयला यहाँ पर भी है। अब भाई लोहे का उद्योग खेल रहे हैं तो विद्युत थोड़ी चाहिए, है ना, हमें क्या चाहिए? आयरन चाहिए। क्या चाहिए भाई? आयरन चाहिए, है ना, बिल्कुल।
अब आयरन तो चाहिए ही चाहिए, साथ में आयशक भी चाहिए। क्या चाहिए? आयशक भी चाहिए और पानी चाहिए। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहाँ पर। जो लोग ऑप्शन नंबर बी दे रहे हैं भाई, लाइक शेयर सब्सक्राइब क्या करना है, दबाकर ठोकना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ दे रखा है, निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थानांतरित कृषि होती है? स्थानांतरित कृषि कैसे कहते हैं आपको मैंने बता रखा है, अगर पहले की वीडियो नहीं देखी है तो देख लेना, ठीक है भाई। बात करते हैं स्थानांतरित कृषि उसे कहते हैं, एक जगह खेती करते रहेंगे उसकी उपजाऊ खत्म हो जाएगी, एक एक सिर्फ एक जाति के पौधों के लिए, है ना। जैसे कि कोई भी जाति लेते हैं, धान करते हैं तो धान ही धान ही करेंगे और इसकी जब तक मतलब इसकी जो उपजाऊ होगी वो खत्म हो जाएगी, तब इस खेती का यूज ना कर करके क्या करते हैं, दूसरी जगह खेती का यूज करते हैं, है ना, दूसरी भूमि का यूज करते हैं। तो इस प्रकार से स्थानांतरित कृषि इसी को कहा जाता है। तो ये कहां होती है? पंजाब, बिहार, मिजोरम या फिर केरल में। राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो जो स्थानांतरित खेती होती है वो कहां होती है भाई? मिजोरम में देखने को मिलती है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर भाई अपना सी रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा लवणीय पारितंत्र से संबंधित है? लवणीय पारितंत्र ध्यान से देखना है, जहां पर लवणता देखने को मिले, तालाब, झील, जलाशय या फिर हो जाता है सक्रिय डेल्टा। राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? निम्नलिखित में से कौन सा लवणीय पारितंत्र से संबंधित है? तो वह कौन सा हो जाएगा? सक्रिय डेल्टा रहने वाला है भी। Right answer option number D हो जाएगा। आगे देखेगा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, दुबधा राष्ट्र उद्यान कहां है? दुबधा राष्ट्र उद्यान कहां पर है ये आपको बताना है। पता है खीरी में है। कहां पे है भाई? खीरी में है, लखीमपुर खीरी, बिल्कुल। तो दुबधा राष्ट्र उद्यान कहां है? राजस्थान में, असम में, गुजरात में या फिर उत्तर प्रदेश में? तो दुबधा राष्ट्र उद्यान जो हो जाता है वह हो जाता है उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा भाई डी। कौन सा हो जाएगा भाई? ऑप्शन नंबर डी यहां पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। और जो लोग ऑप्शन नंबर डी दे चुके हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब क्या करना है, दबाकर ठोकना है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य उत्तराखंड में स्थित है? तो उत्तराखंड में स्थित कौन सा है ये आपको बताना है। चंद्रप्रभा कहां हो जाएगा? उड़ीसा में, है ना। काजीरंगा कहां हो जाएगा? असम में। सिमलीपाल कहां हो जाएगा? उड़ीसा में। तो यहां दे रखा है तुम्हारा कौन सा अभ्यारण्य यूके में है? तो यूके में कौन सा है भाई? जिम, जिम है ना, जिम कार्बेट नेशनल पार्क है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा भाई सी। और सबसे पुराना यही हो जाता है, ठीक है भाई, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट दे रखा है तुम्हारा अधात्मिक खनिज का उदाहरण है। जो आधात्मिक खनिज होते हैं उनका उदाहरण कौन सा है ये आपको बताना है। एल्यूमिनियम, सीसा, नाइट्रेट या फिर तांबा। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा भाई, देखिएगा फटाफट।
धा, अधात्विक, धात्विक नहीं, अधात्विक, ठीक है ना, बिल्कुल। एल्यूमिनियम धात्विक है भाई, सीसा भी धात्विक है, तांबा भी धात्विक है, मगर जो नाइट्रेट है वो धात्विक नहीं है। और नाइट्रेट का यूज़ किसमें होता है? सियाही, जो इंक लगाते हैं ना उंगली पर वोट वाले, भाई हो जाती है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। वन्य और वन्य जीव हैं, वन्य और वन्य जीव हैं, क्या है? नवीनीकरणीय संसाधन, अक्षय संसाधन, अनवीनीकरणीय संसाधन, या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर भी अपना क्या हो जाएगा? तो वन्य और वन्य जीव क्या हैं? ये अनवीनीकरणीय संसाधन हो जाते हैं। Right answer option number C हो जाएगा। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अधिकतर पौधे के लिए सर्वोत्तम मृदा है, सर्वोत्तम सबसे उत्तम मृदा कौन सी है? दोमट, चीका, चिक्का दोमट या फिर बलुई। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ये तो बहुत बार देख लिया है, तीसरी बार रिपीट क्वेश्चन हो रहा है अभी, तीसरी बार, अब भी क्वेश्चन गलत गया तो बेकार है। तो अधिकतर पौधे के लिए सर्वोत्तम मृदा कौन सी है? दोमट मृदा है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर भी ए हो जाएगा। ठीक है भाई, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है निम्नलिखित में से किस खाद्यान्न का विश्व में अधिकतम उपयोग होता है? कौन सा खाद्यान्न ऐसा है जो कि विश्व में सबसे अधिक उपयोग होता है? गेहूँ, चावल, जौ या फिर मक्का। तो राइट आंसर कौन सा है भाई? सबसे ज्यादा खाद्यान्न जो होता है वो होता है अपना गेहूँ का। राइट आंसर ऑप्शन नंबर अपना ए रहने वाला है। और गेहूँ में जो अग्रणी देश है वो कौन सा है भाई? वो हो जाता है अपना चीन। ठीक है भाई, अपना नहीं दूसरों का चीन है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहां रखा है पीठ का संबंध है। पीठ का संबंध किससे है आपको बताना है। तो ये क्वेश्चन रिपीट हो गया भाई, रिपीट क्वेश्चन हो गया, बस घुमा कर दे रखा है। पीठ का संबंध किससे होता है? इसी में देखा है, लोह धातु से, कोयले से, पेट्रोल से या फिर मैग्नीज से। राइट आंसर क्या होगा? जो पीठ सम, पीठ संबंध होता है वो किससे होता है? कोयले से होता है, और इसका खादान नहीं होता है, है ना, खादान मुश्किल होता है पीठ कोयले का। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर भाई बी रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है प्राकृतिक में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है। तो फिर वही रिपीट क्वेश्चन, कोयला, आणविक ऊर्जा, पेट्रोलियम या फिर सौर ऊर्जा, घुमा कर दे रखा है बस। प्राकृतिक में ऊर्जा का मुख्य स्रोत तो कौन सा हो जाएगा भाई? सौर ऊर्जा हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर भाई डी होने वाला है। सभी लोग अच्छा खेल गए। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? दे रखा है अपना जल विद्युत शक्ति के उत्पादन में प्रमुख रूप से प्रभावित करता है। तो यहाँ देखिएगा कौन प्रभावित करता है आपको बताना है। ढाली का ढाल, सॉरी घाटी का ढाल, नदी की चौड़ाई, घाटी में वर्षा की मात्रा या फिर मौसम।
तो जल विद्युत शक्ति के उत्पाद में उत्पाद को मुख्य रूप से प्रभावित कौन करेगा भाई? क्या कर रहा है? जल विद्युत शक्ति कहां से होगी? कहां से होगी भाई? भाई पहाड़ों पे वर्षा होगी, है ना, तभी तो घाटी में वर्षा का जल बहेगा, तो यही हो जाएगा, घाटी में वर्षा की मात्रा पर निर्भर करता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर भी सी हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहां देखा है निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय वृक्ष है? अच्छा, राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है बताना है, आम, नीम, बरगद या फिर पीपल। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा भाई? राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है? तो वह कौन हो जाएगा भाई? फटाफट कमेंट करो, लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, और ये कम ये आपके लिए मैंने छोड़ दिया भाई, ठीक है, इजी है इसलिए मैंने आपको ये छोड़ दिया। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहां देखा है निम्नलिखित में से किस सागर में मछलियां नहीं मिलती हैं? इनका सबको कमेंट में आंसर देना है भाई। किस सागर में मछलियां नहीं मिलती हैं? लाल सागर, मृत सागर, काला सागर या फिर श्वेत सागर। तो आपको पता है जिसमें जब से ज्यादा लवणीता होगी वहां पर मछलियां नहीं मिलेंगी। तो रखा है निम्नलिखित में से किस सागर में मछलियां नहीं मिलती? तो मृत सागर जो है इसमें मछलियां नहीं मिलती। नेक्स्ट बढ़ते हैं, सुंदरबन प्रसिद्ध है। सुंदरबन जो है वो प्रसिद्ध किसके लिए है आपको बताना है? गेंडा के लिए, हाथी के लिए, कस्तूरी मृग के लिए या फिर बंगाल टाइगर के लिए। तो हमने देखा ना सुंदरबन, सुंदरबन किसके लिए प्रसिद्ध है? ये अपना हो जाता है बंगाल टाइगर के लिए। Right answer option number D हो जाएगा अपना। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अक्षय संसाधन नहीं है जो क्षय ना हो, क्षय मतलब जो क्षय हो जाए, अक्षय जो क्षय ना हो, ठीक है। तो राइट आंसर बताना है कौन सा हो जाएगा। तो पहला दे रखा है सौर ऊर्जा, खनिज तेल, जलवायु या फिर महासागरीय जल। खत्म होगा? बिल्कुल नहीं, अक्षय नहीं है भाई, अक्षय संसाधन नहीं है। तो क्षय बताना है, क्षय संसाधन कौन सा है? जलवायु क्षय नहीं होगा, ये भी अक्षय है। सौर ऊर्जा क्षय नहीं होगी, ये भी अक्षय है। खनिज तेल कैसा है? एक अक्षय संसाधन है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर भाई बी रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर अपना क्या रहने वाला है इसको देखिएगा। क्वेश्चन दे रखा है अपना, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर मांस उद्योग के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? मांस उद्योग के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण कौन सा है? बकरी, भेड़, भैंस या फिर सुअर। तो इनमें से तो आप लगा ही सकते हो कौन सा हो जाएगा भाई, बकरी हो जाएगा। मुर्गी होता मुर्गी हो जाता है ना। आगे देखते हैं, चीड़ एवं देवदार मुख्यतः पाए जाते हैं पूर्वी घाट, हिमालय, पश्चिमी घाट, मरुस्थल। राइट आंसर क्या होगा भाई?
चीड़ और देवदार जो वृक्ष होते हैं वो कहाँ देखने को मिलते हैं भाई? ये मिलते हैं अपने हिमालय पर। राइट आंसर ऑप्शन नंबर भाई बी रहने वाला है। और जो लोग ऑप्शन नंबर बी दे रहे हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाकर ठोको भाई। नेक्स्ट बढ़ते हैं। टिहरी बांध में जल एकत्र होता है यमुना का, भागीरथी का, घाघरा का या फिर कोसी का। राइट आंसर हमारा क्या होगा? टिहरी बांध में जल एकत्र होता है किसका? किसका भाई? टिहरी बांध है कहां पर? पहली बात यह आपको याद होना चाहिए। टिहरी बांध कहां पर है? टिहरी बांध हो जाता है यूके में, मतलब उत्तराखंड में। टिहरी बांध कहां है? उत्तराखंड में स्थित है। और किस टिहरी बांध में जल एकत्र होता है, किस नदी का एकत्र होता है वो आपको बताना है। यमुना का, भागीरथी का, घाघरा का या फिर कोसी का। भाई भागीरथी का एकत्र होता है। Right answer option number B हो जाएगा, है ना। बिल्कुल आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना है। क्वेश्चन जो अपना दे रखा है वो दे रखा है विषुवत रेखीय प्रदेशों में निम्नलिखित में से किस प्रकार की वर्षा होती है। जो विषुवतीय रेखीय प्रदेश हैं उनमें किस प्रकार की वर्षा होती है वह आपको बताना है। चक्रवाती वर्षा, प्रतिचक्रवाती वर्षा, पर्वतीय वर्षा या फिर संवहनी वर्षा। तो राइट आंसर क्या होगा? विषुवत रेखीय प्रदेश में निम्नलिखित में से किस प्रकार की वर्षा होती है? तो वो होती है किसी संवहनी वर्षा होती है। Right answer option number D रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। देखा प्राकृतिक संसाधन का अत्यधिक इस्तेमाल होता है चीन में, भारत में, ब्राजील में, संयुक्त राज्य अमेरिका में। तो जो प्राकृतिक संसाधन है उसका अधिक इस्तेमाल कहां होता है भाई? संयुक्त राज्य अमेरिका में होता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा अपना डी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में ज्वारीय ऊर्जा की सबसे अधिक संभावनाएं हैं? जो ज्वारीय ऊर्जा की सबसे अधिक संभावनाएं कौन किस राज्य में है ये आपको यहां पर बताना है। उड़ीसा, गुजरात, पश्चिम बंगाल या फिर केरल। राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है। तो ज्वारीय, मैंने आपको परिकल्पनाएं बताई थी, है ना, पृथ्वी के ब्रह्मांड की उत्पत्ति के अनुसार परिकल्पनाएं बताई थी मैंने, है ना, पढ़ा रखा है बीए में। तो यहां रखा है ज्वारीय ऊर्जा की सबसे अधिक संभावनाएं होती हैं कहां पर? केरल में होती हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा भाई डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ की फसल है? तो खरीफ की फसल कौन सी है मैं आपको बताना है। चना, गेहूं, चावल या फिर अपना हो जाता है मटर। कौन सा राइट होगा भाई? खरीफ की फसल कौन सी हो जाती है? तो बह रहने वाली है चावल, और रबी की हो जाएगी गेहूं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट रखा है फल सब्जियां अच्छे स्रोत हैं किसके? प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट या फिर विटामिन और खनिज।
तो जल सब्जियाँ जो होती हैं, फल सब्ज़ियाँ हैं, वो अच्छे स्रोत किसके होते हैं? विटामिन और खनिज के होते हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा अपना डी। नेक्स्ट बढ़ते हैं। देखा है सेरीकल्चर संबंधित है। जो सेरीकल्चर है वो किससे संबंधित है? केंचुआ पालन से, रेशम कीट पालन से, मवेशी पालन से, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो सेरीकल्चर है वो किस संबंधित है? ये अपना रेशम कीट पालन से हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा भाई बी। नेक्स्ट बढ़ते हैं। यहाँ देखा है निम्नलिखित में कौन अपघटक है? अपघटक कौन सा है ये आपको बताना है। सर्प, शेर, चूहा या फिर जीवाणु। तो निम्नलिखित में से कौन अपघटक है? तो वह कौन हो जाएगा भाई? जीवाणु हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर रहने वाला है भाई डी। नेक्स्ट बढ़िएगा। यहाँ देखा है निम्नलिखित में से कौन सा जलोढ़ अवसादों का खनिज है? जलोढ़ दे रखा है यहाँ पर, जलोढ़ अवसादों का खनिज है, वो बताना है आपके लिए। तांबा, टीन, चांदी या फिर अभ्रक। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो निम्नलिखित में से कौन सा जलोढ़ अवसादों का खनिज है? तो वह अपना हो जाएगा कौन सा? अभ्रक। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा बेटी, है ना। दबाकर लाइक शेयर सब्सक्राइब ठोक दो भाई सभी लोग। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। भारत की ऊर्जा आवश्यकता में जीवाश्मी ईंधन के बाद योगदान करने वाला दूसरा सबसे महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा है? भारत की ऊर्जा आवश्यकता में जीवाश्मी ईंधन के बाद योगदान, जीवाश्मी ईंधन की बात कर रहा है, ध्यान से देखना, जीवाश्मी ईंधन के बाद योगदान करने वाला दूसरा सबसे महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा है? सौर ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा, जल ऊर्जा या फिर पवन ऊर्जा। तो राइट आंसर भी क्या रहने वाला है? फटाफट आंसर दो, कौन सा हो जाएगा भाई? अरे भैया जी नाभिकीय ईंधन रहने वाला है, नाभिकीय ऊर्जा रहने वाली है। Right answer option number B हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, याद कर लेना। नेक्स्ट बढ़ते हैं। कृषि मिट्टी कौन सी गैस छोड़ती है? जो कृषि मिट्टी है वो कौन सी गैस छोड़ती है? C H four, N H two, N two O, C O two या फिर सी ओ। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? Nitrous oxide. Right answer option number B रहने वाला यहां पर। नेक्स्ट बढ़ते हैं। भारत में 70% बिजली कहां से आती है? कोयला से, तेल से, परमाणु से या फिर प्राकृतिक गैस से? तो भारत में जो 70% बिजली होती है वो कहां से आती है भाई? कोयले से प्राप्त होती है। Right answer option number A रहने वाला है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कंचनजंगा, कंचनजंगा जैव मंडल संपदा स्थित है। कंचनजंगा जैव मंडल संपदा कहां स्थित है ये आपको यहां पर बताना है। तो फटाफट आंसर दो कौन सा बिल्कुल राइट हो। तो कंचनजंगा जैव मंडल जो संपदा है वो कहां स्थित है? सिक्किम में, नैनीताल में, उत्तराखंड में या फिर असम में?
तो कंचनजंगा हो जाएगी, वो हो जाएगा कहाँ? सिक्किम में। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा भाई ए। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहाँ देखा है पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का स्रोत है। पारिस्थितिक तंत्र जो है उसमें ऊर्जा का स्रोत क्या है? ग्लूकोज, एटीपी, न्यूक्लिक अम्ल या फिर अपना हो जाता है सूर्य का प्रकाश। तो राइट आंसर क्या होगा अभी? ये तो इजी ही दे रखा है ना, कौन सा हो जाएगा? सूर्य का प्रकाश। नेक्स्ट बढ़ते हैं, पृथ्वी पर जीवन के लिए सबसे हानिकारक है। पृथ्वी पर जीवन के लिए सबसे हानिकारक कौन सा है वो बताना है। न्यूक्लिक फॉल आउट या फिर जंगलों को नष्ट करना, मरुस्थल का बढ़ना या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा राइट होगा? पृथ्वी पर जीवन के लिए हानिकारक है कौन सा है भी सबसे ज्यादा हानिकारक? तो वो हो जाता है न्यूक्लिक फॉल आउट। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर भाई ए रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन हो जाता है, उसके बाद यूनिट नंबर थर्ड स्टार्ट होगी। देखा पारिस्थितिक तंत्र का महत्व है पदार्थों का चक्रण में या फिर ऊर्जा के प्रवाह में या ए और बी दोनों में, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा? पारिस्थितिक तंत्र का महत्व है पदार्थों के चक्रण में भी है और ऊर्जा के प्रवाह में भी है। तो right answer option number B हो जाएगा। और जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है वो लोगों को क्या करना है भाई? लाइक शेयर सब्सक्राइब दबाकर ठोकना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहां पर जो हमारे होते हैं सिक्सटी थ्री क्वेश्चन जो हो जाते हैं भाई कंप्लीट हो जाते हैं, है ना। तो यहां पर जो यूनिट नंबर हमारी सेकंड होती है वो समाप्त हो चुकी है। अब हम कहां बढ़ेंगे? यूनिट नंबर थर्ड की ओर बढ़ेंगे, जो हम कहां देखेंगे? कल देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स लाइक करो, शेयर करो, चैनल को करो दबाकर सब्सक्राइब, ठीक है। बेल आइकन को तो प्रेस करना मत भूलेगा क्योंकि नोटिफिकेशन आपके घर पहुंचेगा। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। तो फ्रेंड जय हिंद, जय भारत।